जय श्री श्याम दोस्तों, राधे राधे। Radha Rukman Ki Rasoi में आप सबका बहुत बहुत स्वागत है। फ्रेंड्स, आज हम काले चने से बहुत ही बढ़िया सी रेसिपी बना के तैयार करेंगे। इसके लिए काले चनों को आपको ओवरनाइट के लिए भिगो के छोड़ देना है या फिर आप इनको छः से सात घंटे के लिए भी भिगो सकते हैं। भीगने के बाद में अच्छे से दो से तीन बार पानी से इनको वॉश कर लीजिए। काले चने में आयरन की मात्रा भरपूर होती है तो ये हमारे मेटाबॉलिज्म को बूस्ट करता है और शुगर के लिए भी बहुत अच्छी रेसिपी है ये। जिनको शुगर की प्रॉब्लम होती है उनके लिए ये रेसिपी बहुत फ़ायदेमंद है। इसमें डाल देते हैं दो हरी मिर्च, अदरक। आप अगर लहसुन खाना पसंद करते हैं छः से सात कलियाँ लहसुन की डाल दीजिए, थोड़ा सा पानी डाल दीजिए और फाइन पेस्ट बना के तैयार कर लीजिए। इसी तरह से आपको दो बार में इसको पीस कर तैयार कर लेना है। काले चने में आयरन भरपूर होने से ये हमारे डाइजेशन में भी हेल्प करता है और जो लोग वर्कआउट करते हैं या फिर डाइट प्लान कर रहे हैं ना, उनके लिए तो ये बेहतर रेसिपी है। बच्चों के लिए बहुत ही बढ़िया टिफ़िन की रेसिपी है ये। ये हमारी एनर्जी को बूस्ट करता है और बोन्स को भी मजबूत करता है। तो बस इसी तरह से दो बार में मैं इसको पीस कर तैयार कर लेती हूँ और थोड़ा सा पानी डालकर मिक्सर ग्राइंडर को हम साफ़ कर लेंगे और वो भी इसमें मिक्स कर देंगे। तो फिर से मैंने इसमें डाल दी है हरी मिर्च, अदरक और लहसुन डालना चाहते हैं तो आप डाल सकते हैं इसी समय। और जो बच्चे स्प्राउट वगैरह खाना पसंद नहीं करते हैं ना, उनके लिए ये बहुत अच्छी रेसिपी है। उनको आप इस तरह से बनाकर खिला सकते हैं। आप इसको लंच में, डिनर में या फिर ब्रेकफास्ट में कभी भी एंजॉय कर सकते हैं बनाकर। तो बस थोड़ा सा पानी डालकर मैंने इसमें मिक्स कर दिया है। इसकी कंसिस्टेंसी को हम बाद में सेट करेंगे। पहले देखिए मैंने यहाँ पर एक चॉपर ले लिया है और कुछ ले लिए मैंने यहाँ पर सब्जियाँ। आप यहाँ पर अपने पसंद की कोई भी सब्ज़ी ले सकते हैं। बस मैंने तो अभी शिमला मिर्च और खीरा ये दो ही सब्ज़ी ली है। आप इसमें प्याज डाल सकते हैं, बीन्स डाल सकते हैं, गाजर डाल सकते हैं, ब्रोकली, मटर या जो भी सीजनेबल सब्जियां आ रही हो वो आप इसके अंदर डाल सकते हैं। तो मैं ये दो ही डाल रही हूँ इस समय। इसमें चॉपर में है ना अच्छे से फाइन चॉप हो जाती है सब्जियाँ और बहुत ही झटपट से ये काम हो जाता है। तो किचन में इसका होना बहुत ही आवश्यक है। बहुत ही बढ़िया मुझे इससे हेल्प मिलती है किचन में काम करते समय। आप चाहें तो ये काम मिक्सर में भी कर सकते हैं या आप चाहें तो बारीक बारीक इनकी कटिंग भी कर सकते हैं, पर उसमें बहुत टाइम लगता है। और इसमें ना सब्जियां बहुत ही अच्छे से चॉप हो जाती है, इनका फाइन पेस्ट भी नहीं बनता है। और जब आप किसी चीज़ में इनको इस तरह से मिक्स करते हैं ना तो बच्चों के मुंह में भी नहीं आती है। आप चाहें जो सब्जियां इस तरह से बच्चों को खिला सकते हैं। तो देखिए कितनी बढ़िया सी चॉप हो गई है। तो बस सारी सब्जी को हम मिला देते हैं, हमारे जो पेस्ट बना के हमने तैयार किया था ना इसके अंदर मिक्स कर देते हैं। और अभी तो गर्मियाँ आ चुकी है, सर्दियों में तो मेथी, धनिया, पालक कई तरह की सब्जियाँ आती है, बथुआ वगैरह। तो आप चवलाई वगैरह जो भी आपको पसंद हो ना वो सब्जी आप इसके अंदर ऐड कर सकते हैं। हरी सब्जी मैं केवल यहाँ पर खूब सारा धनिया की पत्ती डाल रही हूँ। तो बस श्रद्धा अनुसार आप धनिया की पत्ती डाल दीजिए इसके अंदर। और फिर मैं कुछ मसाले ऐड कर दूँगी। वैसे तो केवल सिंपल नमक के साथ में भी बनाएंगे ना तो ये बहुत टेस्टी लगता है, पर मैं थोड़े से इसमें मसाले और ऐड कर देती हूँ। पहले डाल देती हूँ थोड़ा सा नमक, और फिर मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ा सा चाट मसाला पाउडर। आप चाहें तो इसको इन सभी चीज़ों को स्किप भी कर सकते हैं। थोड़ा सा भुने जीरे का पाउडर डाल दिया है मैंने और थोड़ा सा मैं इसमें डाल देती हूँ चिली फ्लेक्स। और बस इनको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। और देखिए मैंने तो बाउल बहुत ही छोटा ले लिया है, आप ऐसी गलती मत कीजिएगा, थोड़ा सा बड़ा लीजिएगा ताकि फटाफट से काम हो जाए। पर मुझे वाला सारा है चेंज करते हुए मैं सोच रही हूँ क्यों दूसरा बर्तन करना, तो बस मैं धीरे धीरे से इसी में सारा ये मिक्स कर लूँगी। और थोड़ा सा पानी डालते हुए इसकी कंसिस्टेंसी को हम सेट करेंगे। बहुत ज़्यादा आपको इसको पतला बैटर भी नहीं बनाना है और बहुत गाढ़ा भी नहीं रखना है। फ्रेंड्स, ये बहुत अच्छी और हेल्दी रेसिपी है बच्चों के लिए। आप बच्चों को टिफ़िन में भी बना के ये चीला दे सकते हैं। जो छोटे बच्चे होते हैं ना, वो स्प्राउट वगैरह नहीं खा पाते हैं, इस तरह से आप उनको चीला बना के दे दीजिए। बहुत ही हेल्दी रेसिपी है ये। तो बस थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मैंने इसको सेट कर लिया है। बस इसी तरह से आपको ये बैटर बना के तैयार करना है। तो देखिए हमारा बैटर बहुत ही परफेक्ट बन के तैयार हो चुका है। तो चलिए अब बना लेते हैं फटाफट से इसके चीले और बहुत ही अच्छे से मैंने मिक्स कर लिया है। अब यहाँ पर मैंने एक पैन ले लिया है और पैन को अच्छे से गर्म कर लिया है। तो मैं आज ये चीले और भी हेल्दी बनाने के लिए घी से बनाने वाली हूँ। आप चाहें तो यहाँ पर कोई भी ऑयल का यूज़ कर सकते हैं, जो भी ऑयल आप खाना पसंद करते हो या जो भी आप घर में काम में लेते हो। मैंने यहाँ पर थोड़ा सा देसी घी ले लिया है, तो मैं घी के साथ में बनाने वाली हूँ। तो बस पैन में थोड़ा सा पहले देसी घी लगा देते हैं इस तरह से और चारों तरफ अच्छे से फैला देते हैं। घी भी हम बहुत ज़्यादा यूज़ नहीं करने वाले हैं, बस थोड़ा थोड़ा डालेंगे और इस तरह से थोड़ा सा बैटर डाल देते हैं और हल हल्के हाथों से इसको इस तरह से फैला देंगे। बहुत पतला भी नहीं करेंगे, बहुत मोटा भी नहीं रखेंगे। मैं इसी तरह से बनाऊंगी। आप चाहें तो बिल्कुल पतले भी बना सकते हैं, थोड़ा सा बैटर को और पतला करके, या फिर आप थोड़ा सा मोटा चीला भी बना सकते हैं। और बस ढक के छोड़ दूंगी मैं इसको पकने के लिए। तीन से चार सेकंड में अच्छे से पक के तैयार हो जाएगा। तो देखिए अच्छे से ये पक चुका है हमारा। और बस इसको पलट देते हैं। तो इस तरह से हम इसको टर्न कर देंगे। तो देखिए कितनी बड़ी इसकी सिकाई हुई है इस तरफ से। तो बस दूसरी तरफ से भी इसी तरह से इसकी हम सिकाई कर लेते हैं। और थोड़ा सा मैंने घी डाल दिया है, बहुत ज़्यादा घी भी नहीं डाल रही हूँ। और मैंने दूसरे गैस पर दूसरा तवा भी चढ़ा दिया है, लोहे का तवा चढ़ाया है जिससे सिंपल हम रोटी बना के तैयार करते हैं। जिस तवे पर मैं उस पर भी फटाफट से चीले बना लेती हूँ। जब खाने वाले लोग जब बैठ जाए ना तो उस समय आप दो तवे चढ़ा दें इस तरह से। दो पैन में बनाएंगे ना तो फटाफट से काम हो जाएगा। और मैं लोहे के तवे पर भी आराम से बना लेती हूँ। और मैंने पहले आपको वीडियो भी दिखाई है एक लोहे के तवे के ऊपर किस तरह से आप फटाफट से चीले या डोसा बना सकते हैं।
तो देखिए बहुत ही बढ़िया हमारा चीला सीख के तैयार हो रहा है। तो बस मैं तवे के ऊपर भी उस पर डाल देती हूँ ताकि वो भी हमारा फटाफट से तैयार हो जाए। और बस थोड़ा ही बैटर डाला है मैंने, एक चम्मच भर के, और थोड़ा सा उसको फैला दिया है इस तरह से। और ये चीला हमारा बिल्कुल तैयार हो चुका है सर्व करने के लिए। तो एक बार इसको पलट कर बहुत ही अच्छे से हम फिर से सिकाई कर लेते हैं। फ्रेंड्स, बहुत ही हेल्दी रेसिपी है, इसको बना के आप ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। आप इसको लंच में, डिनर में या सुबह सुबह ब्रेकफास्ट में आराम से बनाकर एंजॉय कर सकते हैं। बहुत टेस्टी लगता है, बच्चों को दीजिए आप, उनकी पसंद की किसी भी चटनी या किसी भी सॉस के साथ में इसको एंजॉय कर सकते हैं। तो चलिए कर लेते हैं फटाफट से सर्व। तो ये लीजिए, मैं इसको आज सर्व करने वाली हूँ टमाटर की खट्टी मीठी चटनी और धनिया पुदीने की चटनी के साथ में। तो इसके साथ में भी बहुत ही टेस्टी लगता है। साथ में आप चाय ले सकते हैं, दही ले सकते हैं, जिस किसी चीज़ के साथ में आप खाना पसंद करते हो ना वो ले लीजिए और इसको एंजॉय कीजिए। बहुत हेल्दी रेसिपी है, बना के ज़रूर से ट्राई कीजिएगा। अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आई हो तो फ्रेंड्स लाइक और शेयर ज़रूर से कीजिएगा। चैनल आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और जिन लोगों ने ऑलरेडी कर रखा है उन लोगों का दिल से धन्यवाद। आप चाहें तो मुझे फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो ये लीजिए फ्रेंड्स, हमारा हेल्दी चीला बनके तैयार है। आप भी बनाइए और इसको एंजॉय कीजिए। जय श्री श्याम, राधे राधे।